Hello friends, foundation academy YouTube channel में आपका स्वागत है। आज हम लोग गणित की सीरीज में चार बेसिक ऑपरेशंस, चार बुनियादी क्रियाएं के बारे में समझेंगे। तो देख लेते हैं क्या क्या है। पहली चार बुनियादी क्रियाएं जो है कि पहला होता है ऐड, दूसरा सब्ट्रैक्शन, तीसरा मल्टीप्लिकेशन और चौथा डिवाइड होता है। तो इसका नाम होता है अंग्रेजी में एडिशन, हिंदी में उसको जोड़ और mathematics में उसको साइन के रूप में हम लोग पढ़ते हैं प्लस। दूसरा सब्ट्रैक्शन, घटाव, और उसको साइन के रूप में माइनस चिन्ह को दर्शाते हैं। तीसरा मल्टीप्लिकेशन, गुना, और इसको साइन गुना के तौर पर। डिवाइड, भाग और भाग की तरह, यानी कि जो हम लोग mathematics में जो भी प्रयोग करते हैं ऐड, जो ऐड, सब्ट्रैक्शन, मल्टीप्लिकेशन और डिवीजन, इसका हम लोग साइन का उपयोग mathematics में करते हैं, प्लस, माइनस, मल्टीप्लिकेशन और डिवाइड। अब हम लोग देखेंगे कि जो संख्याएं हैं निगेटिव पॉजिटिव किस तरह से बनता है। तो हम लोग देख लेते हैं एगो पहले पहले हम लोग इस चारों क्रियाओं को उदाहरण के माध्यम से देख लेते हैं क्या क्या होता है। तो ऐड, घटाव, जोड़, जोड़, घटाव, गुना और भाग, यह चारों क्रियाओं का एक ही एग्जाम्पल से हम लोग देखते हैं। जैसे हम लोग एक एग्जाम पहला एग्जाम्पल लिए दो जोड़ दो, दो माइनस दो, दो गुने दो और दो भागा दो। तो क्या होगा, दो जोड़ दो चार होगा, दो माइनस दो कितना होगा, जीरो होगा, दो गुने दो कितना होगा, चार होगा, दो भागा दो कितना होगा, वन होगा। अब हम लोग दूसरा एग्जाम्पल एक लेते हैं जिसमें देखते हैं हम लोग कि दो जोड़ दो बराबर दो जोड़ चार छः, दूसरा है चार माइनस दो कितना हो जाएगा दो, दो गुने चार कितना होगा आठ होगा, चार भागा दो तो दो होगा। इस तरह से हम लोग इन चारों क्रियाओं को समझते हैं।
आगे हम लोग देखते हैं कि संख्या माइनस और प्लस किस तरह से बनता है। तो यह इसको पढ़ने के लिए हम लोग को पहले संख्या नंबर लाइन का जानकारी होना होगा, संख्या रेखा। तो चलिए हम लोग संख्या रेखा को देख लेते हैं। यह जो है कि संख्या रेखा एक संख्या रेखा है जिसमें प्लस नंबर और माइनस नंबर दोनों को दर्शाया गया है। शून्य जो होता है यह इसका सेंटर होता है, केंद्र बिंदु। शून्य के दाईं ओर जब हम चलते हैं तो संख्या बढ़ती है और बाएं ओर जब चलते हैं तो संख्या घटती जाती है। दाएं ओर होता है वन टू, ये जितनी भी पॉजिटिव संख्याएं होंगी वो धनात्मक, वह दाएं ओर ही होगी। One two three four five six बढ़ते रहता है, इन्फिनिटी तक, कहाँ तक, इन्फिनिटी तक जाता है। इधर देखते हैं हम लोग शून्य के दाईं ओर देख लिए, बाईं ओर अब हम लोग देखते हैं तो minus one, minus two, minus three, minus four, minus five और माइनस सिक्स होता है। इसे हम लोग ऋणात्मक संख्या कहते हैं, ऋण भी ऋणात्मक संख्या होता है। अगला देखते हैं शून्य न, शून्य न ही धनात्मक है और न ही न ही ऋणात्मक होता है। शून्य से दाईं ओर बढ़ने पर संख्या का मान यानी कि वैल्यू बढ़ता है। शून्य की बाईं ओर बढ़ने पर संख्या ऋणात्मक ऋणात्मक तथा उसका मान कमता जाता है। यानी कि जब हम लोग बाएं की ओर बढ़ चलते हैं तो माइनस होता जाता है और दाएं ओर की चल चल चलते हैं तो प्लस होते जाता है। किसी भी संख्या के पहले कोई चिन्ह नहीं हो, अगर कोई संख्या लिखते हैं, एग्जाम्पल के तौर पे चार लेते हैं, तो यह क्या है, यह संख्या हमेशा पॉजिटिव माना जाएगा। उस संख्या के के पहले पहले हमेशा पॉजिटिव में समझा जाता है। अब हम लोग देख लेते हैं साइन कैस किस तरह से चेंज होता है। जब एडिशन करते हैं यानी कि जोड़ते हैं, किसी भी पॉजिटिव संख्या को पॉजिटिव संख्या से जोड़ेंगे तो एडिशन होगा, साइन भी प्लस होगा। जब एक संख्या प्लस हो, एक संख्या पॉजिटिव हो और एक संख्या निगेटिव हो, अगर उसको हम ऐड करते हैं तो निगे सब्ट्रैक्शन होता है, लेकिन साइन जो होता है, जो लार्जर वैल्यू होगा, जो बड़ा संख्या होगा, उसी का आ, साइन आता है। एक संख्या पॉजिटिव और एक संख्या निगेटिव होगा तो वही बात, पहले हो या बाद में हो, सेम ही रहेगा, निगेटिव होगा और साइन जो होगा कि लार्ज संख्या होगा। अगर एग्जांपल इसका हम देखते हैं, अगला जो है कि माइ निगेटिव वैल्यू और निगेटिव वैल्यू दोनों का ऐड करेंगे तो होगा एडिशन यानी कि जुड़ेगा, लेकिन साइन क्या होगा, साइन उसका निगेटिव होगा। एग्जाम्पल एग्जाम्पल से देख लेते हैं। दो जोड़ दो करते हैं तो पॉजिटिव होता है, जुड़ता है। Plus four plus minus two तो प्लस माइनस माइनस हो जाता है, यह माइनस बन गया और माइनस इसमें जो है कि माइनस हुआ, घटाव हुआ, लेकिन पॉजिटिव क्या होगा, साइन क्या होगा, साइन जो होगा कि लार्जर वैल्यू होगा वह होगा। उसी तरह से यहाँ देखिए प्लस होगा और माइनस सिक्स है, इसको जब हम करेंगे तो माइनस फोर माइनस सिक्स हो जाएगा और माइनस टू हो जाएगा। घटाव हो रहा है लेकिन यहाँ क्या हो रहा है, सेम साइन जो होगा वह लार्जर वैल्यू के होगा। माइनस फोर माइनस फोर दोनों माइनस माइनस हो गया, एडिशन हो रहा है लेकिन यहाँ क्या हो रहा है, साइन माइनस हो रहा है। अब हम लोग माइनस में देख लेते हैं, माइनस प्लस प्लस रहेगा, माइनस होगा तो माइनस होगा, घटाव होगा, लेकिन वैल्यू क्या हो, साइन होगा, लार्जर वैल्यू जो होगा उसका, एक घटाव और एक प्लस, एक निगेटिव एक पॉजिटिव होगा और उसको हम सब्ट्रैक्शन करेंगे तो पॉजिटिव हो बनेगा, जुड़ेगा जुड़ेगा और साइन भी प्लस होगा। एक माइनस एक प्लस होगा तो साइन भी, साइन माइनस और प्लस प्लस एडिशन होगा और साइन माइनस रहेगा। माइनस माइनस होगा तो माइनस होगा, साइन जो कि लार्जर वैल्यू होगा वह होगा। एग्जाम्पल ये सब है, देख लीजिए। Four minus five minus one, four minus minus हो गया plus, four plus five nine, minus five four minus five minus nine, minus four plus five minus one. अब हम लोग गुना में देख लेते हैं। प्लस प्लस जब गुना होता है तो प्लस होता है, माइनस प्लस गुना होता है तो माइनस होता है, माइनस प्लस गुना होगा तो माइनस होगा, माइनस माइनस गुना होगा तो प्लस हो जाएगा। देख लीजिए एग्जाम्पल जो है four into four sixteen, four into minus four minus sixteen, minus four into four minus sixteen, minus four into minus four sixteen. भाग में देख लीजिए, प्लस प्लस अगर संख्या होगा प्लस प्लस भाग देंगे तो प्लस हो जाएगा, माइनस माइनस होगा तो माइनस होगा, प्लस माइनस कोई हो तो माइनस होगा, प्लस माइनस कोई हो तो माइनस होगा। एग्जाम्पल चार जो four divide four plus one, minus four divide minus four plus one, four plus four divide minus four minus one, minus four divide four minus one.
अब हम लोग एग्जाम्पल देख लेते हैं, बड़ा सा एग्जाम्पल देखते हैं। एक एग्जाम्पल लिए हुए हैं four plus three minus four plus minus three. तो हम लोग को यहाँ जब यहाँ जो ब्रैकेट में जो दिया हुआ है माइनस, यह पहले इससे क्रिया करेगा तो प्लस माइनस माइनस बन जाएगा और यह एक साथ प्लस में और एक साथ माइनस में हो जाएगा। तो फोर प्लस थ्री सेवन और minus four minus three add होगा तो सेवन माइनस सेवन जीरो। अगला देखते हैं eight plus three minus four minus four plus one, तो यह plus minus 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 plus हो जाएगा, यहाँ भी माइनस माइनस प्लस हो जाएगा। तो eight plus four, eight plus three plus four plus one plus eight equal to twenty four. अब अगला देखते हैं four seven plus minus three minus minus four plus eight plus minus three plus minus plus four equal to क्या होगा। तो यहाँ जित-, जितना भी पहले ब्रैकेट में दिया हुआ है उसका हम क्रिया कर लेंगे, क्या होगा। तो जो plus minus minus plus plus minus minus plus हो गया, प्लस माइनस माइनस हुआ, प्लस माइनस माइनस। तो यहाँ से seven minus three plus four plus eight minus three minus four. तो एक साथ में हम प्लस वाले को ऐड करेंगे, एक साथ माइनस वाले को, plus seven plus four plus eight minus three minus three minus four. तो प्लस वाला को हम ऐड जब करते हैं तो नाइनटीन आता है और माइनस वाला का जब हम ऐड करते हैं तो टेन आता है, तो आंसर नाइन हो जाता है। Thank you, धन्यवाद।